हेलो बच्चू कैसे हो आप सर आपके 10th का रिटेल का सिलेवस चींज हो चुका है अब यह हम नई सिलेवस के अकोर्डिंग कर रहे हैं टॉपिक्स तो फार्स यूनिट का भी टॉपिक है यह इंस्ट्रक्शन्स टू पॉजिशन स्टॉक पॉजिशन होता है स्थान किस स्थान पर रखा जाए स्टॉक तो जब हम वस्तू का स्टॉक करते क्यों है वस्तू का स्टॉक हम इसलिए करते हैं विटा कि हम घ्राहक की जरूरत को सही समय पर पूरा कर सके अगर हमारे पास स्टॉक नहीं होगा एडवास में कुछ भी माल दुकान में नहीं होगा तो अगर कि बहुत सी वस्तुएं ऐसी हैं जो किसी एक निष्टित मौसम में ही बनाई जा सकती हैं तो अगर उन्फ को उस मौसम के बाद इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हमें उनका स्टो रखना पर एक्जामपल अगर हम खाने की बात करें तो हमारे वीट है राइस है यानि कि गेहू औ या नवंबर में जब गेहू अभी तो उगाया भी नहीं गया होता तो क्या तब हम गेहू नहीं खाते हैं तो हम क्या करते हैं जो गेहू उगाते हैं उसको पूरे साल के लिए स्टोप करके रखते हैं जिससे कि हम पूरे साल उसका इस्तेमाल कर सकें तो जब भी हम यह स्ट स्टों करते हैं तो इसमें पहला है प्रॉपर केर सही देखबाल करना चाहिए जैसे आपने देखा होगा कि आगर हम करते हैं तो उसमें कोई दवाई या इस कोई चीज़ें डाली जाती हैं जिससे कि उसमें कीड़ा वगेरा ना लगे और वो खराब ना हो इसी प्रकार जिसे दवाईयां हैं दवाईयों को अगर बहुत गरम बातवरण में स्टोक कर दिया जाए तो वो पिगल जाती हैं खराब हो जाती हैं फाल सब्जियां हैं उनको को ठंडे स्टान पर स्टोक करके रखा जाता है तो जब भी हम स्टोक करते हैं तो प्रॉपर केर सही देखबाल करनी चाहिए अगर उसमें किड़ा लगने की चांस हैं तो उसमें दवाई लगाना या इस प्रकार की जो भी साफ़ानियां हैं वो हमें रखने चाहिए तो सही स्टान पर स्टोक करना फर्क सब्जियों के लिए कोल्ड स्टोर बनाये जाते हैं ठंडे स्टान बनाये जाते हैं जहां पर उन्हें सुरक्षित करके रखा जाता है तो वस्तु का स्टोक सही स्टान पर करना चाहिए नेक्स्ट ए कंट्रॉल पोस्ट यानि कि लागत नियंत्रन में रहें हमारे खर्चे नियंत्रन में रहें अगा लागत बहुत अधिक हो जाएगी तो हमें नुकसान उठाना रखना चाहिए जिस वस्तों की ग्रहत मांग करता है डिमाड करता है केवल इस वस्तु को चाहिए और उतनी ही मात्रा, कहीं अ हो ईए क्या-क्या निर्देश दिए जाते हैं